इस बार मातम भारत नहीं कोई और मनाएगा, yes. Well, hello guys, welcome to Movies that are the Zia, host and those Jyoti Nahak. Finally, Commando 3 का धमाकेदार power pack trailer आचुका है, जो की, जिसको देखने के बाद सिर्फर सिर्फ भारतवाद नजर आता है, भारतवाद feel होता है और ऐसा ही कुछ ये trailer कह रहा है, विद्यू जामवाल, अदाशर्मा, साथ ही साथ, you know, धमाकेदार एक पूरी team है, इस पूरी team ने definitely, अधित्या दत्ता ने manage कया है, एक धमाकेदार team को अपने साथ लाने का, और Commando 3 जैसी fabulous film देने का, जब Commando आई थी, unexpectedly इतना जादा पसंद आई थी लोगों को film, बहुत जादा appreciate किया गया था इस film को, अब जब Commando 2 जब आई थी, तभी भी लोगों को बहुत पसंद आया था, अब 3 जब आया है, विद्यू जामवाल और अदाशर्मा की जोड़ी को लोग बहुत बहुत पसंद करते हैं, और साथ ही साथ, जब subject हो, जब subject हो, भारतवाद, तो CT निकल ही जाती है, जैसा कि ट्रेलर में भी है, कि क्या डायलॉग मारा है, CT अपने आप निकल जाती है, वैसे ही, CT निकल जाती है, जब हम ऐसा कोई topic देखते हैं, थेटर्र में, दिल हमारे बाग-बाग हो जाते हैं, स्टोरी, थूआउट जो है, वो फिल्म की, यही समझ में आ रही है, कि patriotic scene है, patriotic content है, और definitely 2 minute 57 seconds का यह ट्रेलर जो है, यहाँ पर आपको सिर्फ भर-भर के action देखने को मिल रहा है, विद्यू जामवाल का, और उसके साथ, अदा शर्मा भी काफी अच्छे action scenes करती नजर आ रही है, तो action, content in patriotic stories, and साथी साथ power pack, you know, acting, यह तीनों ही चीजों का mixture, आपको Commando 3 में देखने को मिलेगा, यही ट्रिपल तड़का देखने को मिलेगा, और साथी साथ, Aditya Datta ने इस film को direct किया है, फिल्म 29th of November को release हो रही है, आज trailer आज चुका है, finally, मैं अपनी तरफ से इस trailer को देना चाहूंगी, without any doubt, 3.5 stars, because there's still scope for better things, और भी dialogues आने वाले हैं, और भी dialogues, और भी teasers, promos, और भी बाहर आएंगे, उसके बाद हम decide करेंगे, बट फिल्हाल के लिए, मुझे इट रेलर बहुत पसंद आया, आपको कितना पसंद आया, comment section आपका है, जाके बताईए, and subscribe करना मत भूलिएगा हमारे channel movies जड़ा को, मैं हूँ जोतीना हग, signing off.